हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे इंडिया और श्रीलंका के मैच के बारे में, जो वुमेन्स क्रिकेट का मैच होने वाला है, मैच नंबर 12 इस वुमेन वर्ल्ड कप का। इंडिया के लिए ये एक डू और डाई मैच है। यहाँ पे आपको बता दूं, उनको श्रीलंका से जीतना है अगर अगले राउंड में जाने की अपनी होप्स को लाइव रखना है, और उम्मीद करेंगे आगे ऑस्ट्रेलिया जैसी बड़ी टीम को टक्कर दे इंडिया, ताकि अगले राउंड में जा सके। मैच बहुत इंटरेस्टिंग होगा दोस्तों। आपको ये बताना चाहूंगा कि यहाँ पर आपको सारी फाइनल अपडेट्स भी देने वाला हूं टॉस के बाद, जो आपको मिलेंगी टेलीग्राम चैनल पे, जैसे बल्लेबाजी क्रम, कौन से हमारे गेम चेंजर हैं, और आज तो इंडिया का दूसरा मैच भी है, इंडिया बांग्लादेश का। वो मैच का वीडियो ऑलरेडी आपके लिए आ चुका है, यदि आपने नहीं देखा तो वो भी देख लें। सेकंड टी ट्वेंटी का फर्स्ट मैच में विन किया था, फिर से कोशिश करेंगे सेकंड टी ट्वेंटी में विन करें, उसका वीडियो भी जरूर देखें। सारे अपडेट वो वाले मैच का भी, इंडिया बांग्लादेश का हो चाहिए वुमेन मैच का, यहाँ पे आपको मिलेगा, जहां मैं आपको बल्लेबाजी क्रम, ग्राउंड डायमेंशन, सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और गेम चेंजर देता हूं। तो cric11forecast टेलीग्राम में है, जिसका लिंक मिलेगा वीडियो डिस्क्रिप्शन और टॉप कमेंट में। अब जैसे यहाँ पे देख रहे हैं, आपको इस वीडियो के नीचे भी एक लाइक का बटन मिलेगा, जिसको आप प्रेस कर देंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो आपके हाथ में है भाई किसी को खुश करने का ऑप्शन, तो जल्दी से जाके लाइक कर दीजिए वीडियो, चैनल पे सब्सक्राइब जरूर करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करिए, ताकि जितनी वीडियोस भी मैं डालूं सबसे पहले दोस्तों आप देख सकें। यहाँ आप देख रहे हैं दुबई में मैच होने वाला है। आज दोपहर को भी एक मैच था जो हमने वुमेन का कवर किया है, वो भी आपको बता दूं कि जो है मैच इसी ग्राउंड पे खेले जाने वाला है, जहां टफ टू स्कोर होने वाला है, स्पेशली दोपहर के कंडीशन में। साउथ अफ्रीका स्कॉटलैंड का मैच है, लेकिन यहाँ पे आपको बता दूं जो इंडिया का मैच है वो रात को है। रात में थोड़े से बल्लेबाजी कंडीशन बेहतर हो जाते हैं, आउटफील्ड थोड़ी सी स्लाइड टू बी क्विक हो जाती है दोपहर से, यानी कि बॉल जो है बेहतर कैरी करती है बाउंड्री तक, लेकिन फिर भी इतनी अच्छी भी स्कोरिंग नहीं हो रही है। आपको मेजर ध्यान बैटर्स से नहीं बॉलर्स पे देना है, और थोड़े से जो आपके बैटर्स आपको मेन लग रहे हैं उनको भी पिक करना है। तो मेनली बॉलर्स के लिए जाओ। ऑफकोर्स शारजा में तो आपको सिर्फ बॉलर्स के लिए जाना है, शारजा इतनी ज़्यादा बॉलिंग विकेट है, लेकिन दुबई में फिर भी थोड़ा बैटर्स और फास्ट बॉलर्स पर भी ध्यान दे सकते हो। यहाँ पेसर्स को भी विकेट मिले हैं। Sharjah is known for spin, S for spin Sharjah. यहाँ पे आपको दुबई पे सबका थोड़ा थोड़ा काम मिल रहा है। और स्कोरिंग देख लो, 118 जो था वेस्ट इंडीज का, साउथ अफ्रीका ने चेज मारा बिना विकेट खोए, तो रन हुए। न्यूजीलैंड ने रात वाले मैच में, ये भी रात वाला मैच है, 160 किया, इंडिया से चेज नहीं हुआ। रात में ना स्विंग हुई थी, इंडिया की जितनी विकेटें हैं फास्ट बॉलर्स लेके गए थे मैक्सिमम। ईडन कार्सन ने दो ली थी, बाकी सारी फास्ट बॉलर्स ने ली थी विकेटें। ईडन कार्सन स्पिनर है, बाकी सारी लिया था हुहू, रोजमेरी मायर, इन सब ने काम तमाम किया था इंडिया का स्विंग से। तो लेट वाली सेकंड इनिंग्स में स्विंग हुई थी। यहाँ पे आप देखोगे छह फास्ट छह स्पिन, इंडिया ने चेस कर लिया। यहाँ पर भी 12 में से सारा काम स्पिन का बना था। वेस्ट इंडीज स्कॉटलैंड का मैच हुआ था, एक लो स्कोरिंग मैच। टोटल 44 में 20 विकेट फास्ट, 22 स्पिन, 2 रन आउट। यहाँ फिर भी पेस गेम में आ रही है सेकंड इनिंग्स में रात वाले मैच की, जो ये वाला मैच है, तो ये ध्यान रख के चलना। अब हरमनप्रीत कौर दो मैच में 44 रन है इस वेन्यू पे, चलो ठीक ठाक स्टैट्स है। जेमिमा रॉड्रिगीज के दो मैच में 36, 18 की एवरेज, दो मैच में 34 यहाँ शेफाली वर्मा के हैं। इस वेन्यू के तो स्टैट्स आपने देख लिए, ठीक ठाक स्कोरिंग। लेकिन बॉलिंग में अरुणा दत्ता रेड्डी बहुत अच्छी रही है, दो में चार विकेट, इनकी बॉल पे कैचेस भी ड्रॉप हुए हैं, उसके बावजूद आप देख लो दो में चार विकेट है। रेणुका दो में तीन, श्रेयांका दो में दो, आशा शोभाना दो में दो, दीप दीप्ति शर्मा दो में एक। और हमारा लास्ट मैच में श्रेयांका पाटिल को वाइस कैप्टन करना एक बहुत बड़ा हुक्म का इक्का साबित हुआ था, जिसमें हम आराम से विन कर गए थे और बहुत अच्छा गया था वुमेन का मैच भी हमारा। तेईस में से जो हेड टू हेड है, इंडिया अठारह जीती है, श्रीलंका पांच, लेकिन रिसेंट एशिया कप का फाइनल श्रीलंका ने इंडिया को हराया था दोस्तों, तो इंडिया बदला लेना चाहेगी। एशिया कप का फाइनल इंडिया जाके हारी थी श्रीलंका से, भले ही अठारह पाँच से आगे हैं, लेकिन इस पांच में जो सबसे ज़्यादा इंडिया को चुभने वाला मैच है वो ये रहा जो श्रीलंका आठ रन से जीती थी दम्बुला में एशिया कप का फाइनल इसी साल। स्मृति मंधाना ने साठ किए, ऋचा घोष थर्टी, जेमिमा ट्वेंटी नाइन, दीप्ति एक विकेट, एक सौ पैंसठ इंडिया का, श्रीलंका ने one sixty seven for two कर दिया, एक और रहते chase. Harshitha Samarawickrama sixty nine not out जो वन डाउन पे आती है, चमारी अट्टापट्टू सिक्सटी वन और एक wicket, Kavisha Dilhari thirty not out और दो विकेट, और इनकी जो फास्ट बॉलर है उदेशिका प्रबोधनी उनकी एक विकेट, ठीक है, प्रबोधानी ने भी काम कर दिया था। यहां हम देखें अगर इंडिया के एक सौ सोलह थे और यहाँ श्रीलंका को सत्तानवे में रोक दिया, बहुत सस्ते में रोक दिया था। यहाँ पे भी इंडिया की टॉप स्कोरर मंधाना छियालीस, रॉड्रिगीज बयालीस, पूजा वस्त्राकर दो रन एक विकेट, दीप्ति शर्मा एक नॉट आउट एक विकेट। तो यहाँ भी स्मृति जेमिमा, यहाँ पे भी स्मृति जेमिमा का नाम था। यहाँ श्रीलंका से हसीनी परेरा पच्चीस, नीलक्षी डिसिल्वा तेईस, इनोका रानावीरा दो विकेट, प्रबोधानी दो विकेट और यहाँ पे सुगंधिका कुमारी दो विकेट। तो ये आपको चीज़ों का ध्यान रखना है, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं वो मैं दर्शाता हूँ, तो जो चीज़ें दर्शा रहा हूँ थोड़ा फोकस करना है उस पर। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे हो head to head record, head to head record में सारे नंबर्स हैं। अब इनमें इतने सारे मैचेस हुए हैं। इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊं, एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ बता रहा हूँ, तेईस मैच हुए हैं, तेईस के तेईस head to head Chamari Athapaththu ने खेले हैं और उसमें उनके पाँच सौ इकसठ रन है, पच्चीस की एवरेज, दो हाफ सेंचुरी। जेमिमा ने काफी खेले हैं तीन सौ पचासी और इनकी एवरेज बहुत अच्छी है वर्सेस श्रीलंका, काफी अच्छा खेलना पसंद करती हैं। हरमनप्रीत कौर के बाईस मैच में सत्रह इनिंग्स तीन सौ अस्सी रन है, एवरेज उनतीस पॉइंट दो अच्छा है, एक हाफ सेंचुरी। स्मृति की दो हाफ सेंचुरीज है जिसमें पिछले मैचेस में इनका बेहतर रिकॉर्ड रहा है, भले ही एवरेज उतनी अच्छी नहीं है। तो रिकॉर्ड बल्ले में सबके डिसेंट है। हर्षिता मदावी की एक हाफ सेंचुरी, लेकिन वो एशिया कप के फाइनल में थी इसी साल पिछले हेड टू हेड में। बॉलिंग में उदेशिका प्रबोधनी उन्नीस मैच में सोलह विकेट है, फास्ट बॉलर। राधा यादव ग्यारह में पंद्रह, इनोका रानावीरा ग्यारह में चौदह, ये काफ़ी अच्छे स्पिनर है जिनको श्रीलंका ने इस बार अच्छे से यूटिलाइज नहीं किया। दीप्ति पंद्रह में चौदह विकेट, चमारी तेईस में दस, सुगंधिका कुमारी की चौदह में छह विकेट, हरमनप्रीत कौर बाईस में छह, रेणुका छह में पांच और नदत्ता रेड्डी पांच में चार, पूजा छह में चार, दिलहारी ग्यारह में चार विकेट भी हैं, प्रियदर्शनी दो में तीन, हेमलता दो में तीन और नीलक्षी डिसिल्वा तेरह में दो विकेट। हालांकि नीलक्षी अब बॉलिंग ना के बराबर करती हैं। तो ये सारे हेड टू हेड स्टैट आप एक बार ना डीपली देख लेना, क्योंकि काफ़ी सारा डेटा है, आप आराम से एक बार ऑब्जर्व जरूर करना। बाकी मैं आपको लेके आता हूँ एक बार फटाफट से आप नोटिस कर लो, यहाँ रिसेंट फॉर्म हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखी है, वर्ल्ड कप से पहले की फॉर्म है। देन यहाँ पे लाइनअप आई डोंट थिंक कि कोई चेंज होगा। लास्ट मैच में सजीवन सजना आई थी, आई थिंक वही कंटिन्यू करेंगी इंस्टेड ऑफ पूजा वस्त्राकर। बाकी इंडिया पास अब पांच मेन बॉलिंग ऑप्शन है, उन्हीं से चार ओवर करवाएंगे। छठी बॉलिंग ऑप्शन सजना और हरमनप्रीत कौर की है यदि यूज करनी पड़े, ठीक है। दो में से एक मैच इंडिया हारी है, न्यूजीलैंड से एक जीती है। बल्लेबाजी परफॉर्मेंस मैं कहूँगा दोनों मैचेस में ही इंडिया का अच्छा नहीं था।
पहले मैच में यहाँ पे बारह रन और दूसरे में सात रन स्मृति मंधाना, बड़ी प्लेयर फेल हुई है हमारी। शेफाली दो और बत्तीस, ये बत्तीस आई थिंक इंपॉर्टेंट था, भले ही उतना एग्रेसिव नहीं था। तेरह और तेईस यहाँ जमीमा रोड्रिगिस, इनका भी तेईस इंपॉर्टेंट था, काफ़ी अच्छी स्ट्राइक रोटेशन थी। पंद्रह और उन्नीस नॉट आउट हरमनप्रीत कौर का उनतीस नॉट आउट इंपॉर्टेंट था, एंड में जस्ट लास्ट में जाकर रिटायर्ड हुई थी। और ऋचा घोष बारह और जीरो, दीप्ति शर्मा तेरह और सात नॉट आउट, चार नॉट आउट सजीवन सजना, जो आते ही इन्होंने एक चौका लगाया था। वैसे पहले उसको ऑफिशियली दो रन डिक्लेयर किया था, बट वो बाद में चौका डिक्लेयर हुआ था। फोर नॉट आउट इनका एक ही गेंद में। बाकी अरुण रेड्डी, श्रेयांका पाटिल भी थोड़ा बल्ला चला लेती हैं और दोनों काफ़ी अच्छी बॉलिंग तो कर ही रही हैं। तो इंडिया की जो बॉलर्स हैं, अगर आप पिछला मैच देखो, सबने चार चार ओवर किए थे। पूजा वस्त्राकर जो पहला मैच खेली थी उन्होंने उस मैच में एक ओवर किया था और उस मैच में श्रेयांका को तीन ओवर मिले थे, तो श्रेयांका का ओवर उस मैच में कटा था। बट अब ये लग नहीं रहा होना चाहिए, यही चार अपनी जो यही पांच जो अपनी बॉलर्स हैं मेन चार चार ओवर करनी चाहिए। और अरुणदत्ता रेड्डी इकोनॉमिकल भी रही है, चार विकेट भी हैं, आठ और पचास पे तीन रेणुका। इंडिया की दोनों पेसर्स ने अच्छा किया है, डेथ में भी आ रही है अरुणदत्ता रेड्डी। आशा शोभाना आठ और छियालीस पे दो मिडल फेज में आती हैं, लेग स्पिनर, इन्होंने पिछले मैच में लेकिन ईजी कैचेस ड्रॉप किए। श्रेयंका पाटिल दो मैच सात ओवर एक मेडन दो विकेट, छठा दसवां पंद्रहवां उन्नीसवां हमने पिछले मैच में लिया था और पिछले मैच में ही इनका मेडन भी था और दोनों विकेट भी। हमारी वाइस कैप्टन थी पिछले मैच में, जो कि काफी लोग क्या दूर दूर तक लोगों ने नहीं किया था। देन दीप्ति शर्मा आठ ओवर सिक्सटी नाइन रन देके एक विकेट, जबकि इंडिया की मेन बॉलर है विकेट एक ही आई है। काफी अच्छी ऑप्शन है इंडिया के लिए। अब यहाँ आप देख रहे हो फुल स्टैट्स इन्फो इंडिया की टीम के, यहाँ आप देख रहे हो full stats info bowler section से। मैं आपको एक बार श्रीलंका पे ले आता हूँ। श्रीलंका की भी आप रिसेंट फॉर्म देख लो जिसकी देखनी है, just before start of world cup यही लाइनअप रहनी चाहिए। लास्ट मैच में ये लेके आए थे राणा वीरा को, जो काफ़ी अच्छी हैं। हैप्पी था मैं उस चेंज से क्योंकि इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, बट इनकी बल्लेबाजी ने स्ट्रगल किया है। नीलक्षी डिसिल्वा बाईस ट्वेंटी नाइन नॉट आउट. इसके अलावा आप स्कोरिंग देख लो, किसी की नहीं आई, इन्होंने ही दोनों मैच में टॉप स्कोर किया है। मदावी सात और तेईस, लेकिन ऑफकोर्स इनका last head to head Indians को याद है क्योंकि इन्होंने उस मैच में बढ़िया किया था इंडिया के सामने। अट्टापट्टू जो मेन प्लेयर है छः और तीन रन, विमशी ने पहले मैच बीस, दूसरे में जीरो, बाकी किसी की स्कोरिंग नहीं आई। काविशा वैसे अच्छी प्लेयर है बट स्कोरिंग ज़्यादा किसी की नहीं आई है, पाँच और सोलह आए हैं यहाँ पे अनुष्का संजीवनी के। हसीनी परेरा के भी आठ और दो रन ही आए हैं। इनफैक्ट ऐसे प्लेयर्स को Exchange22 पे आप सेल कर सकते हो जो रेगुलर बेसिस पे बल्ले से फेल हो रहे हैं, ताकि आपको ईजी प्रॉफिट होने का चांस रहे। अब यहाँ आप देखो बॉलिंग में, तो बॉलिंग में विकल्प काफ़ी यूज़ किए हैं। एक्चुअली बॉलिंग खराब नहीं है, बट आइए एक बार डिस्कस करते हैं कि कौन इनका बेस्ट बॉलर है। तो मेरे हिसाब से जो चार ओवर डालनी चाहिए राणा वीरा, तीन ओवर बीस पे एक है, हालांकि इनको टीम ने वेस्ट किया बट मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देन यहाँ पे चमारी अट्टापट्टू दो मैच में छः ओवर तीन विकेट, पहले मैच में तीन थी, दूसरे में इनकी विकेट आई नहीं थी, दो ओवर किए थे, ये भी आपको दो से तीन ओवर दे ही देंगी, इनोका तीन से चार देंगी, प्रपोधानी आपको चार देंगी, पेसर है, चार विकेट इनकी आई है टोटल दो मैच में, फर्स्ट थर्ड और इलेवंथ ओवर पिछले मैच में किया था। एस कुमारी दो मैच में चार विकेट, अच्छी इकोनॉमिकल बॉलर हैं, ये भी आजकल चार ओवर करेंगी और इंडिया के सामने उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है बट फॉर्म अच्छी है। और पिछले मैच में तीन ही ओवर थे, एक्चुअली पहले ही ये हार गए थे पिछले मैच में, ऑस्ट्रेलिया से मैच हुआ था, बीसवें ओवर तक गए ही नहीं थे। काविशा को पिछले मैच में दो ओवर, पहले मैच में भी दो ओवर मिले थे, चार ओवर छब्बीस पे एक, चार और उनतीस पे जीरो यहाँ इनोशी प्रियदर्शनी, सचिनी निसंसाला नहीं खेली, ठीक है, ये लास्ट मैच नहीं खेली। अब ओवर कौन कितने डालेगा वो देख लो।
राणा वीरा आपके तीन से चार करेंगी, प्रपोधानी तीन से चार करनी चाहिए, कुमारी भी तीन से चार करनी चाहिए, अट्टा पट्टू तीन से चार करनी चाहिए, और हो सकता है आपको पावर प्ले में दिख जाए। इसका रीजन ये है, स्मृति के सामने एक ऑफ स्पिनर आप लगाते हो और अट्टापट्टू ये बात अच्छे से जानती है। अगर वो नहीं आई तो दूसरा ओवर लास्ट मैच की तरह फिर से प्रियदर्शनी करेंगी और स्मृति जितना टिक गई उतने इनके ओवर बढ़ जाएंगे। ये भी तीन से चार ओवर। अब देखो तीन से चार ओवर अगर मैं इनके सबके कह रहा हूँ, हो सकता है कोई तीन डाले कोई चार, बचे कुछ ओवर कविशा दिलहारी कर जाएंगे अपनी लेग स्पिन से। तो मेजर जो काम है ऑफ स्पिनर का मंधाना के आगे आएगा, चाहे वो अट्टापट्टू हो चाहे Inoshi Priyadharshini. Most likely second over Inosha Priyadarshini फिर से करती आपको दिखेंगी। अब फुल स्टैट्स इन्फो देख रहे हो, ठीक है, मैचअप पे आ जाते हैं फटाफट एक बार, ठीक है। एक बार आपको फिर भी पिछले बॉलिंग के भी देखने हैं फुल स्टैट इन्फो, तो आप देख लो, वैसे मैंने आपको ये हर बार दिखाए हैं। अब हम आ गए हैं इंडिया वुमेन के श्रीलंका वुमेन के मैचअप्स पे। स्मृति मंधाना को अगर आउट करना है श्रीलंका ऑफ स्पिनर लगाना चाहेगी, ये मैंने आपको बोला। और अगर आप नोटिस करोगे अट्टापट्टू ने इनको डाली भी है गेंद, लेकिन आउट नहीं कर पाई। आउट किया है तो वनडे में किया, ठीक है, ये चीज़ देख ली हमने। इनोशा प्रियदर्शनी से ज़्यादा इनका सामना ही नहीं हुआ, तो नाम का कोई मतलब नहीं है। जो इनको आउट कर रहा है वो है इनोका राणा वीरा दो बार, प्रपोधानी जो फर्स्ट ओवर करती हैं तीन बार टी ट्वेंटी में, दो बार, इनफैक्ट तीन बार टी ट्वेंटी में, एक बार वनडे में। तो ये जो दो प्लेयर है प्रपोधानी राणा वीरा का ध्यान रख लेना। शेफाली सुगंधिका कुमारी पे दो बार आउट हुई हैं, अट्टापट्टू पे एक बार, कविशा दिलहारी पे एक बार, राणा वीरा पे अगेन आउट हुई हैं, एक बार टी ट्वेंटी एक बार वनडे। ये प्रपोधानी को सही खेली है, जबकि मंधाना को दिक्कत आई है। जैमिमा अट्टापट्टू पे तीन बार, बाकी स्पिनर्स पे आउट भी हुई हैं, दिलहारी और राणा वीरा पे, प्रपोधानी पे भी एक बार टी ट्वेंटी एक बार वनडे। हरमनप्रीत कौर भी अट्टापट्टू पे तीन बार टी ट्वेंटी में, प्रपोधानी पे दो बार, राणा वीरा पे एक बार टी ट्वेंटी एक बार वनडे, दिलहारी पे एक बार वनडे में आउट हुई हैं, ठीक है। हम आ गए ऋचा घोष पे, ये तो राणा वीरा पे बहुत तंग है भाई, ठीक है। प्रपोधानी पे एक बार सिर्फ, लेकिन राणा वीरा पे छह गेंद में दो बार आउट, और दो बार ही आउट ये वनडे में भी है। ये प्लस करके इससे लिखता हूँ, ये वनडे का भी बता रहा हूँ। दीप्ति शर्मा राणा वीरा के आगे वनडे में, इनोशी प्रियदर्शनी के आगे वनडे में। ये भी एक तो लेफ्ट हैंडर है ना, आगे ये आउट करने ऑफ स्पिनर प्रियदर्शनी, तो ये चीज का ध्यान रखना। अब श्रीलंका के बैटर वर्सेस इंडिया बॉलर्स, यहाँ बहुत मैचअप आएंगे। दीप्ति शर्मा ने आउट किया है ओपनर रेशमी को और रेणुका सिंह ने टी ट्वेंटी वनडे में दोनों में, और रेणुका ही पहला ओवर कर रही हैं। जो इंटरेस्टिंग है, रेणुका ने टी ट्वेंटी में अट्टापट्टू को आउट नहीं किया, वनडे में किया एक बार। लेकिन इंडिया से लेफ्ट हैंडर हैं चमारी, अपनी दीप्ति शर्मा ने इनको बहुत बार आउट किया, एज ऑफ स्पिनर चार बार आउट किया टी ट्वेंटी में, दो बार वनडे में। राधा यादव ने चार बार किया। समरा विक्रमा दो बार राधा यादव पे, एक बार रेणुका पे टी ट्वेंटी, एक बार वनडे, एक बार दीप्ति पे, वनडे में पूजा पे भी आउट हुई है। काविशा दिलहारी रेणुका सिंह पे दो बार, पूजा वस्त्राकर पे एक बार। ये वैसे ही स्पिन अच्छा खेलती हैं काविशा दिलहारी। बाकी अनुष्का संजीवनी जो इनकी विकेट कीपर है उनका भी एक बार दिखाऊं अगर, वो भी राधा यादव पे तीन बार है, हालांकि राधा यादव के खेलने के चांसेस कम है। वनडे में एक बार पूजा पे। नाउ निरक्षी डिसिल्वा जो अभी तक टॉप स्कोरर रही हैं दोनों मैचेस में श्रीलंका की, पूजा वस्त्राकर पे तीन बार, दीप्ति पे एक बार, राधा पे एक बार, वनडे में रेणुका पे, हसीनी परेरा दोनों रेणुका पे और दीप्ति शर्मा पे एक बार टी ट्वेंटी एक बार वनडे, तो दोनों पे ही बराबर है। और राधा यादव पे एक बार, तो राधा यादव बाई चांस खेल जाए तो इंपॉर्टेंट है, बट खेलने के चांसेस मेरे को लग नहीं रहे। एक तो दुबई में नहीं, शारजा में भी आप जाके एक स्पिनर एक्स्ट्रा बढ़ा लो। तो ये थी हमारी जो सारी डिस्कशन थी। अब हम टीम करने अपनी चलेंगे। दोस्तों जब विकेट कीपिंग सेक्शन पे आओगे यहाँ पे ज़्यादा अच्छी चॉइसेस है ही नहीं। संजीवनी और ऋचा घोष, आपको सिंपल ऋचा घोष से जाना है, सिर्फ एक अच्छी चॉइस है ऋचा घोष की, क्योंकि ऋचा घोष मच बेटर बल्लेबाज है संजीवनी से। अब एक ही केस में ऐसा हो सकता है संजीवनी ज़्यादा पॉइंट दे जाए, ऋचा घोष की बल्लेबाजी ही ना आए और संजीवनी की बल्लेबाजी आ जाए, क्योंकि India is good on top, जबकि of course Sri Lanka is also on top, but अगर ऐसा हो जाए संजीवनी की बल्लेबाजी आ जाए ऋचा की ना आए तो वो थोड़ा एज मिल जाएगा संजीवनी को। बट सेफर स्मॉल लीग के लिए ऋचा घोष साथ जाओ, विकेट कीपिंग दोनों करती हैं, उसमें दोनों का चांस रहेगा कैच स्टंपिंग का। बाकी यहाँ पे और कोई भी प्लेयर खेले, यास्तिका भाटिया लेफ्ट हैंडर, उमा छेत्री खेले, कुथरियांगा खेले, हमने किसी को नहीं लेना, हमने ऋचा घोष के साथ जाना है, दिमाग नहीं लगाना इससे ज़्यादा। बल्लेबाजी में यहाँ दिमाग लगाना है। अब स्मृति मंधाना को मेरा दोनों मैचेस में लेने का मन नहीं था, मेरा लेने का सिर्फ एक ही कारण होता है, इनकी कैचिंग लॉन्ग ऑन पे रहती है। पहले मैच में आई थिंक दो कैच भी पकड़ गई और बैटिंग से ज़्यादा कैचेस से ही पॉइंट है अभी तक, लेकिन दूसरे मैच में कुछ नहीं पकड़ा तो इनके पॉइंट बने नहीं। लेकिन प्लेयर बहुत बढ़िया है इंडिया की, सबको ही लेते हैं, सेफ रहेगा रखो तो। मैं फिलहाल दोनों के साथ जा रहा हूँ, शेफाली और मंधाना। लास्ट मैच में हरमन ने बल्लेबाजी अच्छी करी थी, काफ़ी रिलायबल रही थी और मेरे को लगता है इनका ही रोल अच्छा था। एंड में जो उन्होंने थोड़े से अच्छे कट लगाए थे, एक दो डबल आया था, ट्रिपल आया था, ऐसे स्कोरिंग आई थी, डबल्स आए थे बेसिकली, तो इंपॉर्टेंट रही थी। नीलक्षी डिसिल्वा ने स्कोरिंग करी है, बट मैं श्रीलंका का कोई बैटर पिक नहीं कर रहा, चाहे वो मदावी हो जो लास्ट टाइम हीरो थी एशिया कप में, मेरे को कोई नहीं चाहिए इनमें से। मैं बॉलर्स पे रिलाई करूंगा, श्रीलंका के बैटर्स में नहीं पिक करा। जेमिमा रॉड्रिगीज को ले सकते हो, ये average wise head to head में टॉप पे थी, श्रीलंका के सामने खेलना पसंद है, स्पिन की बहुत अच्छी प्लेयर है। So Jemimah is one player जिनको आप ट्रस्ट कर सकते हो, ठीक है। और कोई बल्लेबाजी में मैं ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा। हसीनी परेरा, सजीवन सजना अच्छी फिनिशर है, बट मैं टीम में नहीं रखूंगा। दयालन हेमलता को खिला नहीं रही इंडिया। ऑलराउंडर में अट्टापट्टू, दीप्ति शर्मा अपनी अपनी टीम की good left handers and off break bowlers. Chamari Athapaththu तो मस्ट है, श्रीलंका की ओपनिंग भी करेंगी, बहुत अच्छी ओवर भी डालती है। दीप्ति शर्मा मिडल में आएंगी और ओवर भी करेंगी, ठीक है। कविशा दिलहारी लेग स्पिन करती हैं, बढ़िया बल्लेबाजी भी है टू डाउन पे, हालांकि अभी तक बल्ले से काम किया नहीं, बट इंपॉर्टेंट है। फील्डिंग में भी एक अच्छे खासे रन आउट वगैरह करती हैं, इस वर्ल्ड कप में भी कर चुकी हैं, इनकी one of the best fielders है। बाकी प्रिया मिश्रा, तनुजा कंवर, ये सब तो आपको स्क्वाड में ही नहीं मिल रहे, रिजर्व्स में। अमा कंचना खेलती हैं तो भी मैं उनको नहीं रखूंगा, ठीक है। अमा कंचना कंचे खेलें चाहे क्रिकेट में, उनको अभी टीम में नहीं पिक करने वाला। बॉलिंग में प्रपोदानी है, चार ओवर कर रही हैं, दुबई का ग्राउंड है, ले सकते हो। मैं गया हूँ इंडिया की बॉलर्स के साथ, रेणुका ठाकुर, श्रेयांका पाटिल, Aruna Datta Reddy, Subhana Asha. I am hoping कि इंडिया बहुत अच्छी बॉलिंग करे। श्रीलंका खेल लेती है स्पिन, चाहे वो सुभाना आशा हो, क्योंकि वो लेग ब्रेक काफ़ी खेली हुई है, ठीक है। उनके पास ग्राउंड में अपने घर पे बहुत स्पिनर्स हैं, बट इंडिया मुझे लग रहा है इस मैच में बड़ा अच्छा करेगा। I hope at least that Asia cup final का बदला ले, इसलिए इंडिया की बॉलर्स रखा हूँ। अब हमारे पास ऑप्शन आती है Sugandhika Kumari left arm spinner, Udeshika Prabodhani pacer, या मैं जिनके साथ जा रहा हूँ Rana Weera, one of the best spinners, हालांकि लास्ट मैच में ज़्यादा तीन ही ओवर कर पाई थी, विकेट मिल गई थी, बट उतनी बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो एक्सपीरियंस वाइज आगे हैं, बट रिसेंट में सिलेक्शन वाइज सबसे पीछे हैं। प्रियदर्शनी ऑफ ब्रेक हैं, स्मृति के सामने सेकंड ओवर करने आ सकती हैं। बाकी और किसी पे ध्यान नहीं देना। राधा यादव के नंबर्स अच्छे हैं, निसन साला अच्छे स्पिनर है, बट ध्यान में किसी पे खास नहीं देने को कहूँगा। तो मेरी फाइनल पे राणा वीरा है, ये जो फाइनल प्लेयर है आपका मैच डिसाइड करेगी। आप राणा वीरा की जगह मे बी हरमनप्रीत कौर या इफ़ नॉट हरमनप्रीत कौर तो जेमिमा के लिए भी जा सकते हो, ठीक है। अब कैप्टनसी मैंने दे दी अट्टापट्टू को, India is favourite to win, ध्यान रखना, फिर भी कैप्टनसी अट्टापट्टू को दे रहा हूँ। वाइस कैप्टनसी मैं दीप्ति में सोच रहा था या फिर सोच रहा था इंडिया की एक बॉलर के साथ जाऊँ, बट क्योंकि दीप्ति चार ओवर भी करती है, बैटिंग से भी यू नेवर नो कॉन्ट्रीब्यूशन आ जाए, इसीलिए मैं लेके गया हूँ, क्योंकि फोर डाउन पे आ जाती हैं। तो ये मेरी है कैप्टनसी अट्टापट्टू और दीप्ति शर्मा पे वाइस कैप्टनसी। अगर आपको लगता है कोई चेंज करना है, आप feel free to do so, जो आपको लगता है यार चेंज करना है। ये मैच में मेरी टीम में भी चेंज हो सकता है, जो राणा वीरा हमारी फाइनल प्लेयर है सिर्फ दो ढाई परसेंट सिलेक्टेड है, हो सकता है वहाँ मैं भी चेंज करके जाऊँ। अगर श्रीलंका बॉल फर्स्ट करे तो मैं एक श्रीलंका की बॉलर जरूर रखूंगा, ठीक है, मे बी राणा वीरा या इवन एक एक्स्ट्रा भी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल पर लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब जरूर करें और अगली वीडियो भी देखने आए, मैं आपके लिए कॉन्टिन्यूस वीडियो बना रहा हूँ, तब तक के लिए ध्यान रखें। और हाँ भाई, इंडिया बांग्लादेश का मैच भी वीडियो आ चुका है, वो भी जरूर देख लें।